खम्बा घनी Mharo Rajasthan परिवार पे आप सबका बहुत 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 स्वागत है। कैसे हो सारे M R P Ns? I hope आप सब अच्छे होंगे। आप सबने Idioms & Phrases की क्लास को मिस किया होगा, तो हम कर रहे हैं ये क्लास किन किन बच्चों के लिए यूजफुल है? रीट के लिए यूजफुल है, ठीक है। आर ए एस वाले बच्चों के लिए तो है ही यूजफुल, बाकी सभी अपना सिलेबस चेक कर लेना। Idioms & Phrases जिन जिन के सब्जेक्ट में English है उनको काम तो आएगा, ठीक है। और आपको प्लस पे मेरी कोई भी पेड क्लास, फ्री क्लास देखनी हो, MRP10 कोड बिंदास लगाओ, ठीक है। वहाँ पे एक्टिवेशन कोड है, ये हमारा खुल जाएगा और आपको हमारी बहुत सारी फ्री स्पेशल क्लासेस में एंट्री मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज एक स्टोरी से स्टार्ट करते हैं। हैरी वाली हो गई, बसंती वाली हो गई, एक नया बंदा है चिंटू, ठीक है। नागौर में एक जगह पे रहता है घर के अंदर, ठीक है। पढ़ता था, आरएएस की तैयारी करता था, सही है, मस्त बिंदास तरीके थे। आरएएस की तैयारी उसने कर ली, उसका सिलेक्शन हो गया, उसका रिजल्ट भी आ गया, ठीक है, उसकी नौकरी भी लग गई नागौर में, ठीक है। तो आस पड़ोस वाले लोग तो जाते हैं ना मिलने के लिए, बधाई देने के लिए, चलो भाई आरएएस वारएस बन गए हो, ठीक है। लेकिन वो चिंटू क्या कर रहा है, आपसे मिलने की बजाय मैं तो लेट हो रहा हूँ, मैं ऑफिस जा रहा हूँ, ठीक है, जा रहा है ऑफिस। क्यों? क्योंकि जब ये आरएएस बना ना, इसको पंख लग गए, ठीक है। इसको लगा मैंने पता नहीं भाई क्या कर लिया, और वो जो आस पड़ोस वाले लोग थे वो देख के हैरान हो रहे हैं, अरे ये क्या हो गया, ये वही चिंटू है जो कल तक हमारे साथ कंचे खेला करता था, इसके तो रंग ही बदल गए हैं। तो आप उसको English में क्या बोलोगे? चिंटू हैज अज्यूम्ड एयर्स, उसको पंख लग गए, हवा में उड़ रहा है, मतलब अपने आप को बहुत बड़ा समझ रहा है, अपने आप को बहुत ज़्यादा सुपीरियर समझ रहा है, उसको सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स हो गया है, ठीक है, समझ रहे हो। तो उसको बोलेंगे assume airs, to pretend superiority, ठीक है। सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स हो गया, बड़प्पन दिखाना, मतलब वो बड़ेपन वाला बड़प्पन नहीं दिखाना, अपने आप को बड़ा समझ रहा है वो, ठीक है। After becoming an IAS officer Chintu has assumed airs. समझ में आ गया? मुझे लग रहा है आ गया होगा। उसके बाद है एट आ स्टोन्स थ्रो, ये तो पिछली क्लासेस में भी कराया था, पहले सेट में भी कराया था। मैंने बोला था आपको किसी ने पत्थर मारा है, पत्थर आपके नज़दीक आके लगा है, ठीक है। तो एट अ स्टोन्स थ्रो का मतलब बिल्कुल नज़दीक होना, ठीक है। तो इसका मतलब है एट अ लिटिल डिस्टेंस, थोड़ी दूरी पर, ठीक है। Lal Qila is at a stone's throw from my house, मतलब मेरे घर से लाल किला बहुत पास है, ठीक है। ये तो हमने किया हुआ है, कोई बड़ी बात नहीं है। उसके बाद है एट लार्ज। एट लार्ज का मतलब बड़ा होना नहीं है, एट लार्ज का मतलब है बहुत दूर होना, ठीक है। इसका मतलब क्या है? कानून की गिरफ्त से दूर। बोलते तो हैं कानून के हाथ बहुत लंबे हैं, लेकिन ये जो टेररिस्ट वेररिस्ट होते हैं ना, ये फिर भी भाग तो जाते ही है, फिर आंख में तो रहते ही हैं भागने की। एट लार्ज, तो इसका मतलब है many terrorist are at large, मतलब कानून की गिरफ्त से दूर हैं, and posing serious threat to the security of India, और हमारे देश के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। तो एट लार्ज में आपको याद रखना है, इसका मतलब है एब्सकॉन्डिंग, कानून की गिरफ्त से दूर, ठीक है। और ये जो है इसका मतलब बड़ा मत सोचना बच्चों, इसका मतलब है दूर, ठीक है, ये चीज़ याद रखोगे। एट लॉगर हेड्स, ठीक है, ये हेड ये हेड, ठीक है, आपस में एक दूसरे से सिर भिड़ा रहे हैं, लड़ रहे हैं, मर रहे हैं, ठीक है। ये कौन करता है आजकल? पॉलिटिकल पार्टीज करती हैं, डैगर्स ड्रोन, खंजर वंजर निकाल दिए, शत्रुता वत्रुता कर ली, तो ये कुछ कुछ वैसा है। एट लॉगर्स है, टू बी एट स्ट्राइफ, शत्रुता की अवस्था में रहना, ठीक है। सौदागर मूवी याद है ना, मैंने करवाया था एक बारी, राजकुमार और दिलीप कुमार की जो होती थी लॉगर हेड्स वाली, ठीक है, तो कुछ कुछ वैसा ही है। Congress is always at loggerheads with the BJP, या इसको उल्टा करके रख दो, BJP is always head at loggerheads with the Congress, ठीक है। तो कुछ भी आपको मतलब, मतलब जो शत्रुता की अवस्था में रहते हैं, जो हार्ड स्टिफ कोई कॉम्पिटिटर्स ले लो मार्केट में, उसके बारे में भी आप ये बात लिख सकते हो, ठीक है, शत्रुता की अवस्था में। वैसे कॉम्पिटिटर्स में शत्रुता नहीं होती, वो कॉम्पिटिशन ही होता है, ठीक है, मतलब कुछ भी आप समझ लो, कुछ भी आपको जो बनाना हो इसमें बना लेना, ठीक है, ऐसे। उसके बाद है एट नॉट, ये रिपीट है, ये मैंने पहले भी कराया था, मैंने कहा था कोई नोटी सा बच्चा है और जानबूझ के सम्मान नहीं कर रहा बड़ों का, ठीक है, थोड़ा शरारती ज़्यादा है और कुछ ऐसी बात बोल देता है कि सबके सामने बेइज्जती करा देता है अपने पेरेंट्स की, तो ये मैंने याद करवाने के लिए बताया था, ठीक है। तो किसी को डिसरिगार्ड करना या ऐसे ट्रीट करना कि वो उसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, असम्मान करना, ठीक है। Leaders today get Gandhi ji ideals at naught, मतलब कि आजकल जो नेता है गांधी जी के आइडियल्स का सम्मान नहीं करते हैं, एट नॉट उनको लेते हैं, डिसरिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद है एट ऑड्स। ऑड का मतलब क्या होता है? ऑड का मतलब होता है विषम संख्या, ठीक है, सम हो तो मतलब मिलने वाला सा लगेगा, विषम जिसका नाम ही विषम है, मतलब आप उस चीज से एग्री नहीं कर रहे हो, असहमत होना, डिसएग्रीमेंट में होना मतलब कि असहमत होना, ठीक है। उसके बाद है एट सी, ठीक है, आपको जाना तो था राजस्थान में, पहुंच गए आप गुजरात में समुद्र के पास, ठीक है, वहां पे देख के आप डर गए हो, अब कहाँ पे आ गए, तो एट सी मतलब समुद्र को देख के आप कंफ्यूज हो गए, अरे ये मैं कहाँ पे आ गया हूँ, ये मैं कट्ठे आ गया हूँ, ठीक है, तो मतलब उलझन में होना, कंफ्यूज होना, ये पहले करवा चुकी हूँ। He was at sea when he saw the question paper, ठीक है, क्वेश्चन पेपर को देख के अगर नहीं पढ़ेंगे तो हमारी हालत ऐसी ही होने वाली है, हम भी एट सी पे पहुंच जाएंगे, ठीक है। उसके बाद है at one's beck and call, ठीक है, इसको याद कर लो, बेल एंड कॉल मतलब घंटी बजी और नौकर एक्टिव, तो इसका मतलब यही है सर्विस में, आज्ञा में हाजिर होना, ठीक है, आज्ञा में हाजिर रहना। Servants were always at the beck and call of the rich merchant, ठीक है, जो नौकर हैं वो अपने जो रिच व्यापारी थे उसकी बैक एंड कॉल पे हमेशा हाजिर रहते थे, ठीक है, इसका मतलब ये है उसके बुलाने पे हमेशा हाजिर रहते थे। उसके बाद है बैक स्टेयर्स इन्फ्लुएंस, ठीक है, आप बोल सकते हो इन राजस्थान, ठीक है, इंटरव्यूज आर टेकन और interview students pass in interview with back stairs influence, बोलते ही हो, मानते ही हैं हम ये चीज़, मतलब पीछे के, के दरवाजे से एंट्री कर लेना, ठीक है। इम्प्रॉपर और प्राइवेट इन्फ्लुएंस, ऐसा प्रभाव जो असार्वजनिक तो है ही, पब्लिक में तो है नहीं और साथ ही साथ गलत भी है, ठीक है। He tried to get a government job, आ गई बात, बाय बैक स्टेयर्स इन्फ्लुएंस, पीछे के दरवाजे से सरकारी नौकरी पाने की कोशिश करना, उसको बोलते हैं हम, ठीक है।
बस थोड़े से रह गए। बैड एग, ठीक है, एग कोई खराब हो गया, पूरी की पूरी आपके बहुत सारे मुर्गी के अंडे अच्छे अच्छे आपने देख लिए, तो वो जो खराब हो गया उसको रखना तो नहीं चाहोगे, उसको फेंकोगे, ठीक है। तो इसका मतलब वर्थलेस पर्सन, जिसकी कोई बहुत ज़्यादा वैल्यू, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, अवांछनीय व्यक्ति, अवांछनीय व्यक्ति, इसका मतलब ये हो गया, ठीक है। उसके बाद है बैंडी वर्ड्स, ठीक है, वर्ड्स का मतलब शब्द और बैंडी का मतलब कि लगे हुए हो, लगे हुए बैंड बाजा बनाने में, जुबान लड़ाने में, चुप नहीं हो रहे हो बिल्कुल भी, ठीक है। तो बैंडी वर्ड्स का मतलब है आर्ग्यूमेंट करना, जुबान लड़ाना, ठीक है। Two neighbours usually bandy words, दोनों नेबर्स आपस में एक दूसरे से जुबान लड़ाते हैं और create a lot of nuisance in the society, और सोसाइटी में क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा शोर मचाते हैं, एक परेशानी का कारण बनते हैं। क्लियर है बच्चों? अभी तक मस्त वाला लाइक भूले तो नहीं हो, लाइक चिपका दो। MRPN से हम लाइक तो करते ही हैं, सब्सक्राइब भी करते हैं, सब्सक्राइब करके घंटी भी बजाते हैं और साथ साथ शेयर भी करते हैं, क्योंकि Mharo Rajasthan पढ़ेगा भी बढ़ेगा भी, ठीक है। और ये कब पढ़ेगा बढ़ेगा, जब आप इस लोग को शेयर करोगे, ठीक है। उसके बाद है बैंक अपॉन। बैंक अपॉन का मतलब है डिपेंड अपॉन, मतलब निर्भर होना, काउंट ऑन, डिपेंड ऑन, ठीक है, इसका मतलब ये है। उसके बाद है बेटेड ब्रेथ। RAS का पेपर दिया, पटवारी का पेपर दिया, आज पता है रिजल्ट आने वाला है 12 बजे, सांसें थाम कर बैठ गए, कोई मैच हो रहा है, लास्ट बॉल पे यूवी छक्का नहीं मारेगा तो हम हार जाएंगे, तो सांसें थाम के बैठ ही जाओगे, तो उसी को बोलते हैं बेटेड ब्रेथ, कि सांस रोक लेना, होल्डिंग योर ब्रेथ, ठीक है, इन एंग्जाइटी, चिंता की दिशा में होना। We waited for the good news outside the delivery room with bated breath, ठीक है, किसी को बेबी होने वाला है, अगर वो वेट कर रहे हैं डिलीवरी रूम के बाहर तो बिल्कुल बेटेड ब्रेथ मतलब सांस रोक के वेट कर रहे हैं, ठीक है। कॉट रेड हैंडेड, ठीक है, रंगे हाथों पकड़ लेना, कोई क्राइम कर रहा है, ये तो सिंपल है, ठीक है, तो पता है to be caught while committing a crime, कोई क्राइम कर रहा है उसको रंगे हाथों पकड़ लेना, ठीक है, ठीक है। अच्छा, be in bad books of, उसके बाद be in bad order of, दोनों का एक ही मतलब है, किसी की नज़रों में आपका इंप्रेशन खराब हो जाए उसे बोलते हैं, ठीक है। ये स्कूल्स में बहुत चलता था, टीचर्स की नज़रों में, ठीक है, टीचर्स को होता था एक दो बच्चा पसंद नहीं आता था, वो उनकी बैड बुक में होता था, और एक दो होता था बहुत फेवरेट होता था, वो उनकी गुड बुक्स में होता था और गुड ऑर्डर्स में होता था, ठीक है। तो इसका सीधा सा मतलब यही है, be in the bad books of मतलब out of favour, be in the bad order of मतलब सेम आउट ऑफ फेवर, ठीक है। She is in the bad books of her parents, अपने पेरेंट्स की नज़रों में, ठीक है, सही नहीं है, कृपा पात्र नहीं है, क्योंकि she went to see a movie without her, without informing them, अपने पेरेंट्स के बिना परमिशन के वो जो है मूवी देखने चली गई, ठीक है।
Be in the good books of अच्छी बुक लिस्ट में होना, ठीक है, अच्छा काम करना। Be in the good order of मतलब आपका इंप्रेशन ठीक ठाक है। तो मेरे एम आर पी एस जो है मेरी गुड बुक में ही है, क्योंकि वो लाइक भी करते हैं, सब्सक्राइब भी करते हैं, शेयर भी करते हैं, ठीक है। She is in the good books of, she is in good books of her employer as she is very efficient and hard working, ठीक है। तो आज यहीं तक हम करेंगे। वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अभी तक लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया है तो कर दीजिए, ठीक है। और फिर अगली वीडियो में मिलती हूँ। सबको मेरी तरफ से घड़ी घड़ी राम राम। Thank you.